दिल्ली की सियासत में पूर्वांचल की अहम भागीदारी रही है। 2024 के लोकसभा चुनाव में इस बार पूर्वांचल कितना इफेक्ट डालेगा राजनीति पे, हमारे साथ कांग्रेस के प्रवक्ता संजीव सिंह जी हैं, उनसे जानते हैं। संजीव भाई, क्या लगता है, क्या माहौल देख रहे हैं?
देखिए, प्रथम चरण का जो चुनाव हुआ है अभी 102 सीटों पे, मुझे लगता है कि ये सातों चरण के लोकसभा के चुनाव हैं। प्रथम चरण में ही सबसे ज़्यादा सीटों पे चुनाव हुआ और आपने देखा उत्तर प्रदेश से लेकर के दक्षिण भारत से लेकर के और वेस्ट बंगाल तक एक जो जनता, जो साइलेंट वोटर जिसको हम कह सकते हैं, वो वोट करने निकला। वो साइलेंट इसलिए कह रहा हूँ कि जो तानाशाही और संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग केंद्र की सरकार ने, आदरणीय नरेंद्र मोदी की सरकार ने किया है, वो आम जनमानस के मन में घर कर चुका है कि हम विरोध करने किसी भी इशू पे आएंगे तो जब बड़े-बड़े नेताओं को छोड़ा नहीं जा रहा है, फर्जी मुकदमों में जेल भेजा जा रहा है, तो हमारी भी वही हद होगी। और इसको लेकर के आपने देखा कि जो चुनाव हुआ, आपने उत्तर प्रदेश की बात की, 8 लोकसभा सीटों पे चुनाव हुआ। 8 लोकसभा सीटों में आपने देखा कि लगभग 5% से लेकर 9% तक वोट शेयरिंग कम हुई है। और ये वोट कम होना, आप सभी विश्लेषक रहे, बताते रहे कि जब वोट शेयरिंग बढ़ती है तो बीजेपी के चांसेस बढ़ते हैं। ये सीधे इंडिकेट कर रहे हैं कि 8 की आठों सीटों में उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी इंडिया गठबंधन से हार रही है। और यही ओवरऑल ये जो चीज़ें हुई उसको लेकर के कहना मैं गलत समझता हूँ चुनावी समय में, लेकिन बोलना पड़ेगा कि मैं अपनी याददाश्त में, हो सकता आप भी किसी भी प्रधानमंत्री को इतनी अमर्यादित भाषा का प्रयोग करते हुए, चूंकि मामला चुनाव आयोग के संज्ञान में, मैंने नहीं देखा। कम से कम अगर आप 10 साल आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, आप एक दुनिया के वैश्विक नेता आपके लोग मानते हैं, दुनिया के तथाकथित सबसे बड़ी पार्टी के नेता आप हैं, तो आप अपने मुद्दे पर वोट मांगते, आप अपने नोट, आप अपने नोटबंदी पर वोट मांगते, आप काला धन लाने के बाद उस पर वोट मांगते, आप 20 करोड़ Rojgar 10 साल में देने के बाद उस पर बात करते, किसानों की आत्महत्याएं बढ़ आप उस पर बात करते। आप
संजीव, संजीव भाई, वो कह रहे हैं कि हम तो विकास के मुद्दे पे वोट मांग रहे हैं, फिर भी आगे, आगे का जो चुनाव है वो, वो उसी बात को कह रहे हैं कि हम तो विकास के मुद्दे पे ही जो है वोट मांग रहे हैं।
नहीं, विकास के मुद्दे पे वोट नहीं मांग रहे हैं। अगर विकास के मुद्दे पे वोट मांगते तो राजस्थान से लेकर अलीगढ़ तक की जो भाषा शैली का प्रयोग किया है, मैंने शुरू में कहा कि चुनाव आयोग के दरमियान
ये तो चुनाव की एक सियासत है कि नेताओं का जो है जबान फिसलता है और वो एक दूसरे के कटाक्ष करते रहते हैं। जिस तरीके से तेजस्वी यादव के जनसभा के बीच में जो है चिराग पासवान को गाली दे दिया गया, तो ये भी तो एक सियासत है।
मुझे दो चीज़ कहनी है, जो व्यक्ति प्रधान है, घर का प्रधान हो या गांव का प्रधान हो या देश का प्रधानमंत्री हो, अगर उस पद पे है तो उसकी गरिमा होनी चाहिए, उसको कम से कम पक्ष और विपक्ष के ऊपर निष्पक्ष होकर भाव से देखना चाहिए। प्रधानमंत्री जी चुनाव के समय जिस भाषा का प्रयोग कर रहे हैं, मैं फिर कह रहा हूं कि अगर तेजस्वी यादव जी की सभा में श्री चिराग यादव जी को कुछ अपमानजनक बात बोली गई तो वो भी गलत है, लेकिन प्रधानमंत्री से बहुत उम्मीद करता है, पूरी दुनिया में एक माहौल उड़ाया जा रहा है और विकास की बात ये नहीं कर रहे हैं, विकास की बात हमारी पार्टी कर रही है, आदरणीय मल्लिकार्जुन खड़गे साहब, राहुल गांधी जी कर रहे हैं। इसीलिए तो हम पांच न्याय की बात कर रहे हैं कि जो 50 सालों में सब
लेकिन अमेठी और रायबरेली तो
नहीं, बिल्कुल बिल्कुल अमेठी रायबरेली भी चिंता न करें, वो भी हमारे जो कार्यकर्ता हैं, हम सबकी जो उम्मीद है उसके अनुरूप जल्दी पार्टी घोषणा करेगी।
स्मृति ईरानी जी तो बुला रही हैं बार बार राहुल गांधी जी को कि आप आइए।
मुझे लगता है कि स्मृति ईरानी जी की ये जो बौखलाहट है, एक इंटरनल जो सर्वे आया, हताशा है, क्योंकि राहुल गांधी जी ने आपने देखा कभी भी उन्होंने किसी अशिष्ट भाषा का प्रयोग नहीं किया, चुनाव हारे तब भी उनको बधाई दी। तो स्मृति ईरानी जी ने क्या किया, अमेठी की जनता जवाब देगी। रही बात जिस तरह से आज कांग्रेस पार्टी अभी तक जो सूचना मिली है कि वो 301 सीटों पर अपने लोकसभा के उम्मीदवार घोषित कर चुकी है। अगर इसको लेकर के हम कहें भारतीय जनता पार्टी आज जो 80 के 80 सीट कह, कहती है, उसके भी कई जगह उम्मीदवार नहीं उतरे। तो चुनाव अभी चूंकि प्रथम चरण का बीता है, द्वितीय चरण का चुनाव सामने, और मैं फिर कह रहा हूं कि ये चुनाव देश की जनता मुद्दे पे लड़ने जा रही है। और चूंकि कांग्रेस पार्टी का जो न्याय पत्र है, जो घोषणा पत्र है, मैं दावे के साथ कहता हूं कि कहीं भी उसमें किसी प्रकार के सांप्रदायिक भाषा का कोई प्रयोग नहीं है जिसको लेकर के बौखलाहट, और ऐसे नहीं बना बंद कमरे में।
बनारस में जो है कहा जा रहा है कि इस बार रिकॉर्ड मतों से प्रधानमंत्री जो है जो है विजयी होंगे और 400 पार का नारा है।
देखिए, मुझे लगता है कि पहली बात कि 400 पार का नारा देने वालों को चंडीगढ़ के मेयर के चुनाव में 8 वोट पार करते देश और दुनिया ने देखा। सुप्रीम कोर्ट ने भी फटकार लगाई अनिल मसीह पे कि आपका मसीहा कौन है, तो मालूम चल गया। दूसरी बात, ये हताश लोग हैं। आपको ख्याल होगा कि जब ये बंगाल का चुनाव लड़े थे, पश्चिम बंगाल का, तब 200 पार होते थे। जब ये बिहार का चुनाव लड़े थे 150 पार होते थे। जब दिल्ली का चुनाव लड़े थे 50 पार होते थे। तो ये जो नारे हैं ये हताशा के प्रतीक हैं। और नरेंद्र मोदी जी किस विषय पे यहाँ पे जो भारी मैंडेट पाएंगे? क्या नमामि गंगे के नाम पे केंद्रीय प्रदूषण आयोग ने कहा है कि गंगा नदी देश की सबसे प्रदूषित नदी है, नरेंद्र मोदी की सरकार में, जहां बीस हजार करोड़ रुपए में नमामि गंगा में करीब बारह हजार करोड़ रुपए बहाया गया, किसके लेकर के? सुभाष चंद्रा भारतीय जनता पार्टी के जो सांसद हैं वहां से लेकर के अडानी तक की कंपनियां काम की, हाईकोर्ट इलाहाबाद ने फटकारा है। किस पे बात करेंगे? बीएचयू जैसा एक शैक्षणिक संस्थान नरेंद्र मोदी नहीं दे पाते, उस पर बात करेंगे जो कहते हैं हर हफ्ता यूनिवर्सिटी खुलती थी, या डिरेका जैसा केवल नाम बदलने में आगे रहे, क्या डिरेका जैसा जिसको बरेका कर दिया, आज कांग्रेस 35 साल से उत्तर प्रदेश में नहीं है, 10 साल से एक भी कारखाना नहीं दिया सरकारी।
हमें बनारस बनारस में जो लोग आते थे उनको एयरपोर्ट जाने में घंटों लगता था, उनकी फ्लाइटें छूट जाती थी। इतनी अच्छी सड़कों की कनेक्टिविटी हो गई, आप कह रहे हैं कि गंगा जो है अभी भी प्रदूषित है, लेकिन बीजेपी कह रही है कि गंगा स्वच्छ हो चुकी है।
मुझे लगता है कि ये सवाल बहुत अच्छा किया और इसको ज़रूर इसको फ्लैश अप करिएगा। रोड बनाने की बात जो अमित जी बता दूं कि हमारे यहाँ जो ब्लॉक प्रमुख चुना जाता है ना, वो भी साल भर में 25 किलोमीटर की रोड बनाता है। तमाम ऐसे बनारस के बाहर भी ब्लॉक जा करके देख लीजिए। ये मुद्दा कि एयरपोर्ट जाने में समय लगता था, आज तो शहर में पैदल चलना मुश्किल हो गया है। उसके बारे में क्या कहना है? लोगों के सर पे मौत का साया लाया जा रहा है। हम भी किसी यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, साइंस के स्कॉलर रहे, पता चलता था साहब जहाँ पे पहाड़ हो, पानी हो, वहाँ रोपवे होता था। यहाँ भीड़ भाड़ एरिया में आप रोपवे चला रहे हैं जहाँ पैदल चलना मुश्किल है। तो कम से कम ये जो अनसाइंटिफिक चीज़ें हो रही हैं। और रही बात गंगा के प्रदूषण की बात, तो केंद्रीय प्रदूषण आयोग ने कहा है, हाईकोर्ट इलाहाबाद ने फटकार लगाई है। और मैं, हमारी बात अधूरी रह गई थी, प्रधानमंत्री एक ऐसा कोई सरकारी कारखाना नहीं दिए कि कल प्रधानमंत्री जी न रहे, उनकी पार्टी जैसे कांग्रेस आज ने न रहे तो लोग कहें, जैसा डिरेका में लोग कहते हैं कि साहब कांग्रेस की देन थी। ठाकुर रघुनाथ सिंह सांसद हुआ करते तो उन्नीस सौ इकसठ में पंडित जवाहरलाल नेहरू के समय कारखाना ये बनाया गया डिरेका का, जिसका नाम केवल नरेंद्र मोदी जी ने दस साल में बरेका कर दिया। एक कारखाना बताइए, एक इंस्टीट्यूट बताइए, एक बड़ा हॉस्पिटल बताइए। ट्रॉमा सेंटर तो मनमोहन सिंह की देन थी जिसका फीता काटने आए थे, कैंसर हॉस्पिटल मनमोहन सिंह की देन थी। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है स्वास्थ्य के मुद्दे पे, शिक्षा के मुद्दे पे, Rojgar के मुद्दे पे हमारे प्रधानमंत्री जी नहीं गिना पाते। और बनारस कब एक टूरिस्ट प्लेस नहीं था, ये तीर्थ स्थल था, ये समझना पड़ेगा। एक पर्यटन स्थल और तीर्थ स्थल में अंतर होता है। लोग तीर्थ करने आते थे।
नहीं तो वो तो कह ही रहे कि हमने धार्मिक टूरिज्म को बढ़ावा दिया है, जिसके लिए काशी विश्वनाथ कॉरिडोर हुआ, रामलला का मंदिर भी बन गया। उनके मैनिफेस्टो में जो चीज़ें थी वो धीरे धीरे उसको मूर्त रूप दे करके जो है प्लेटफॉर्म पे लाए हैं।
देखिए, मैं फिर कह रहा हूं कि आप काशी को गोवा नहीं बना सकते। गोवा बना रहे थे ना, एनजीटी ने फटकारा, गंगा के उस पार आप टेंट सिटी बना रहे थे। हाई कोर्ट ने यहाँ की एक टेंट कंपनी को, गुजरात के एक टेंट कंपनी को अट्ठारह अट्ठारह लाख का जुर्माना ठोका, इन्हीं की सरकार में हुआ। तो आप कम से कम जो मैं, हम जो कहना चाह रहे हैं कि काशी एक प्राचीनतम नगरी है, बाबासी और काशी के जन्म की गणना नहीं की जा सकती। और जो हमारा ये एक हेरिटेज सिटी है, सांस्कृतिक नगरी है, ये तीर्थस्थली है, तीर्थस्थल को तीर्थस्थल रहने दीजिए, गोवा को और सुंदर बनाइए। आप जिस तरह के और, तो मेरा कहना है कि आपने इस शहर में आज उस क्षेत्र में लोग निकलने के लिए तरस जा रहे हैं, एक हॉस्पिटल नहीं है, बच्चे स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, इसके लिए कौन सोचेगा? माँ गंगा को आप शुद्ध करने आए थे, कहाँ कहते थे माँ गंगा ने बुलाया है। तो जब माँ गंगा ने बुलाया तो कैसा बेटा है कि जो माँ अविरलता और निर्मलता को लेकर के वेंटिलेटर पे पड़ी थी, नमामि गंगा के नाम में बीस हजार करोड़ का जब उन्होंने घोषणा की तो हमने भी स्वागत किया। लेकिन जब हाई कोर्ट ने कहा कि साहब सुभाष चंद्रा से लेकर अडानी तक केवल लूट मचाए हुए हो, आज भी बाईस बाईस नाले अमित जी गिरते हैं, चाहे शिंजो आबे आए हो, चाहे चाहे माइक्रे आए हो, आपका चैनल भी पर्दा लगाता हुआ दिखाया है।
लेकिन आप ये बताइए संजीव जी, क्या लगता है कि विपक्ष मुद्दा उठा नहीं पा रहा है क्या?
कोई आपकी तरफ से, कांग्रेस की तरफ से कोई इस तरीके से जो है प्लेटफॉर्म पे आकर के, एक राहुल गांधी जी हैं, आप जान ही रहे हैं, बनारस वो आए, किस तरीके की बातें यहाँ से कह के चले गए, तो लगता है कोई मजबूत विपक्ष नहीं खड़ा हो पा रहा है।
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल देखिए, ये तो आप जैसे चैनलों की जिम्मेदारी बनती है कि आप विपक्ष को कितना स्पेस देते हैं। एक कार्यक्रम एक बहुत बड़े चैनल का था यहाँ पे, अब तो ये चल रहा है कि साहब लाइव नहीं होता है, रिकॉर्डेड करके लाइव बताया जाता है। ये तो चैनलों की स्थिति है। तो मैं आपके ऊपर नहीं, आपका जो मालिकान है उसको कितना मेरा हिस्सा चलाना उसको तय करना है। फिर भी मैं उम्मीद करता हूं कि जनता के हित में चलावें। दूसरी बात, राहुल गांधी जी ने लगातार लोगों की बात उठाई, युवाओं की बात उठाई, कहा कि जीएसटी लगनी चाहिए, लेकिन गलत जीएसटी नहीं। एक गरीब जो पाँच सौ रुपये रोज कमा रहा है वो भी अट्ठारह परसेंट जीएसटी के साथ एक टी शर्ट खरीदे एक हज़ार की, और एक व्यक्ति जो प्रति मिनट पाँच सौ कमा रहा है वो भी अट्ठारह परसेंट जीएसटी के साथ एक टी शर्ट खरीदे, ये अन्याय है। और रही बात राहुल गांधी जी ने बात कही थी, बिल्कुल मुद्दे की बात कही थी। जिस चीज़ को आप इशारा कर रहे हैं, क्या है स्थिति? गोदौलिया चौराहे पे उत्तर प्रदेश पुलिस के दरोगा को भारतीय जनता पार्टी का एक वो संगठन जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा भंग है, उसका वो कतिपय अवांछनीय तत्व पीड़ता है और दरोगा के एफआईआर पे वो प्रमुख अभियुक्त पकड़ा नहीं जाता। बीएचयू में गैंगरेप हुआ, गैंग रेपिस्ट जो बालिका है आंध्र प्रदेश की, नाम नहीं ले सकता, चौथे दिन इसी यूपी पुलिस के द्वारा उसने पूरी तरह से पहचान लिया, साठ दिन टहलाया गया उनको।
एक आखिरी एक आखिरी सवाल है कि क्या पूर्वांचल की जो सीटें हैं, लगता है कि बीजेपी के पक्ष में जाएंगी या गठबंधन के पक्ष में जाएंगी? क्या देख रहे हैं सिनेरियो, क्या देख रहे हैं?
देखिए, पूर्वांचल की सीटों में अगर आप चर्चा करें तो मैं सिलसिलेवार कह दूं कि आज की तारीख में इंडिया गठबंधन बलिया की सीट जीत रहा है, गाजीपुर की सीट जीत रहा है, लालगंज की सीट जीत रहा है, मछलीशहर की सीट जीत रहा है, जौनपुर में कांटे की टक्कर है इंडिया गठबंधन और बसपा के प्रत्याशी से, वाराणसी में भी बहुत कांटे की टक्कर है, और साथ ही साथ आप मिर्जापुर में इंडिया गठबंधन जीत रहा, तो है कहाँ?
आपसी सामंजस्य है गठबंधन का?
बिल्कुल है।
वेस्ट बंगाल में ममता दीदी ने अकेले,
देखिए, ये तो ये तो हमारे हमारे अंडरस्टैंडिंग है। जैसे हम आम आदमी पार्टी के साथ दिल्ली में लड़ रहे हैं, पंजाब में अलग लड़ रहे हैं, क्योंकि वहाँ वहाँ जो जनता है, वहाँ जो कार्यकर्ता है, वो चाहते हैं कि साहब अगर यहाँ अलग आप नहीं लड़ोगे तो पंजाब में जो भारतीय जनता पार्टी का सहयोगी दल वो आ जाएगा। यही हालत हमारे बंगाल में भी है। मेरे ख्याल से इंडिया गठबंधन के सारे नेताओं के भीतर अंदर अच्छी तरह सामंजस्य है। सामंजस्य नहीं है तो अभी प्रधानमंत्री जी की पश्चिमी उत्तर प्रदेश में रैली हुई, आपने देखा कि मुख्यमंत्री माननीय आदित्यनाथ योगी मंच से उतर करके चले गए। अगर सामंजस्य नहीं होता तो सरधाना तीन तीन बार मुख्यमंत्री जी गए, जहां राजपूतों के ऊपर, आप एक समाज के ऊपर, आपका एक सांसद उनकी महिलाओं को, बहनों को, बेटियों के ऊपर फप्ती कसता है और कड़ी कोई कार्रवाई नहीं करते, तो राजपूत समाज इनको बता रहा है। और मुझे लगता है कि जब तक इसमें भारतीय जनता पार्टी उस सांसद के ऊपर टिकट तो नहीं काटा, कार्रवाई नहीं करेगी, वो राजपूत समाज इस पूर्वांचल में भी वो बदला लेगा।
यही राजनीति की सियासत है, पक्ष और विपक्ष एक दूसरे पे आरोप लगाते रहते हैं, लेकिन राजगद्दी का निर्धारण जो है वो जनता करती है और इसका फैसला आने वाले समय में एक बार फिर से जनता ही करेगी। Prabhasakshi के लिए वाराणसी से अमित मुखर्जी।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।